नमस्कार मित्रों, Desirepoint चैनल के इस नए Video Lecture में मैं हूं अमित दुबे और आज हम Narration में एक नए सेंटेंस का अध्ययन करने वाले हैं जिसका नाम है Optative सेंटेंस। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, यह वीडियो बहुत ज़्यादा लॉजिकल और बहुत ज़्यादा इजी होगा। पूरे धैर्य के साथ आप बैठिए, मैं आपसे प्रॉमिस कर रहा हूं कि आपके लिए Narration में Optative सेंटेंस इस वीडियो के बाद धुआं होगा, आपके लिए सबसे ज़्यादा आसान होगा। ठीक है, कोई टेंशन नहीं लेनी, बस दो लाइनों में मैं समझा दूंगा और आप समझ जाएंगे, ये मेरा प्रॉमिस है। देखिए, सबसे पहले समझना ये ज़रूरी है कि Optative सेंटेंस होता क्या है। ऐसे वाक्य देखिए, यदि रिपोर्टेड स्पीच में, रिपोर्टेड स्पीच यानी जो इन्वर्टेड कॉमा इन्वर्टेड कॉमा के अंदर लिखा जाता है, प्रार्थना या कामना के अर्थ में मे का प्रयोग हो तो वह Optative सेंटेंस कहलाता है। नहीं समझ में आई बात? मोटी मोटी बात समझिए। Optative सेंटेंस में किसी को श्राप दिया जा सकता है। Optative सेंटेंस में किसी की लंबी उम्र के लिए या सफलता के लिए प्रार्थना की जा सकती है। Optative सेंटेंस में प्रार्थना की जा सकती है, इच्छा की जा सकती है और श्राप दिया जा सकता है। तीन ही चीज़ें आपको Optative सेंटेंस में मिलती हैं, या तो इच्छा, या तो श्राप, या तो प्रार्थना। ठीक है, इतनी बात समझ में आई, कोई बड़ी बात नहीं थी ना। Optative सेंटेंस वह सेंटेंस है जिसमें या तो किसी की सफलता के लिए इच्छा की जाती है, या तो किसी को श्राप दिया जाता है, या तो किसी के लिए प्रार्थना की जाती है। ठीक है, कोई बड़ी बात नहीं थी। अब जो सैड होता है Narration में, उसको चेंज करने का गजब का तरीका है। वाक्य को पढ़िए, अगर वहाँ पे कोई इच्छा है तो सैड को हम चेंज कर देंगे विश्ड में, अगर वहाँ पे किसी को श्राप दिया जा रहा है तो हम उसे चेंज कर देंगे कर्स्ड में, और अगर किसी के लिए प्रार्थना की जा रही है तो हम उसे कर देंगे प्रेड में। ठीक है, देखिए कैसे होगा, एक एग्जाम्पल लिखता हूँ। जैसे वाक्य लिखा है कि मे you live long, यहाँ पे देखिए यदि रिपोर्टेड स्पीच तो ये रिपोर्टेड स्पीच है, मैं प्रार्थना या कामना के अर्थ में मे, देखिए मे का प्रयोग हो रहा है ना, का प्रयोग हो तो वह Optative सेंटेंस कहलाता है। ठीक है, इस बात को यहाँ पे ऐसे समझना है। अब देखिए जैसे ये वाक्य है, he said to me, वह मुझसे कहता है, मे you live long, कि भगवान करे आपकी उम्र लंबी हो। तो हम इसे कैसे चेंज करेंगे? अब देखिए ये प्रार्थना भी हो सकती है कि भाई भगवान से प्रार्थना की जा रही है, लेकिन भगवान से नहीं की जा रही क्योंकि वह मुझसे कह रहा है, यानी वो इच्छा कर रहा है, उसकी यह इच्छा है कि मेरी उम्र लंबी हो, मे you live long, तुम्हारी उम्र लंबी हो, ये उसकी इच्छा है। तो हम क्या करेंगे, हम सीधा सीधा यहाँ पे जो सैड है इसे विश्ड में चेंज कर देंगे, यानी ही अब सैड चेंज हो जाएगा विश्ड में। अब ये टू मी जो था इसकी भी कहानी ख़त्म हो गई। अब इस मी को नहीं लिखना हमें, सिर्फ इस सैड टू को हमें विश्ड में चेंज कर देना है, मी को नहीं लिखना, मी को छोड़ देना है। अब यहाँ पे हम इसको चेंज करेंगे तो देखेंगे, ठीक है। कॉमा इन्वर्टेड कॉमा हटाने के लिए दैट ही लगता है, ठीक है। गजब का ट्रिक है ना कि आगे कुछ लिखना ही नहीं है, मज़ा आ गई होगी आप लोगों को तो। देखिए उसमें सब में लिखना पड़ता था कि विश्ड मी, सब कुछ करना पड़ता था, लेकिन इसमें तो करना ही नहीं पड़ा, तो मज़ा आ गई। तो ही सैड टू मी को हम सीधा चेंज कर देंगे ही विश्ड, इस सेंटेंस को पढ़ते हुए कि भैया क्या कहना चाहता है, ठीक है। और भी आगे सेंटेंस कराए जाएंगे। तो अब कॉमा इन्वर्टेड कॉमा हटाने के लिए दैट, अब इस मे को पहले नहीं लिखना, अब हमें पहले यहाँ पे सब्जेक्ट को लिखना है। यानी जैसे हम इंट्रोगेटिव सेंटेंस में Narration बनाते वक्त जो रिपोर्टेड स्पीच होती थी उसको अफर्मेटिव सेंटेंस में चेंज कर देते हैं, यानी पहले सब्जेक्ट को, फिर वर्ब को, फिर ऑब्जेक्ट को, ऐसे। उसी तरह से इसमें भी पहले सब्जेक्ट को, फिर वर्ब को, फिर ऑब्जेक्ट को, ऐसे लिखना है, ठीक है। तो मे, अब मे को तो लिखना नहीं, पहले सब्जेक्ट चाहिए, तो यू है, यू क्या है हमारा, सेकंड पर्सन, सेकंड पर्सन जाएगा मी के पास, तो मी को जब सब्जेक्ट बनाएंगे तो वो बनेगा आई ना, मैंने आपको सिखाया है। तो ही विश्ड दैट आई, अब ये मे चेंज हो जाएगा माइट में, मैंने आपको सिखाया था ना कि मे का माइट हो जाता है, कैन का कुड हो जाता है, ये सब बताया था आपको, एम आई जी एच टी। तो I might, उसके बाद लिव लॉन्ग, ये से लिखा जाएगा लिव लॉन्ग, और ये वाला चिन्ह हटा के यहाँ पे सीधा फुल स्टॉप लगा देंगे। आसान सी बात थी, कुछ भी कठिन नहीं था। He wished that I might live long, शायद नहीं समझ में आया तो एक और कर लेते हैं। अगला वाक्य है कि the hermit said may you all go to hell. Hermit कहता है कि तुम सभी नर्क में जाओ। तो बताओ ये श्राप हुआ कि प्रार्थना हुई कि इच्छा हुई? भैया ये श्राप देना है। जब श्राप देना है तो हम इसे ऐसे करेंगे कि the hermit, अब ये सैड चेंज हो जाएगा कर्स्ड में, C U R S E D, comma inverted comma हटाने के लिए दैट। अब यहाँ से हमको इसको बनाना पड़ेगा अफर्मेटिव सेंटेंस में, ठीक है। तो यू, यहाँ पे यू है और यहाँ पे कोई ऑब्जेक्ट दिया नहीं है, तो चलिए हम वी मान लेते हैं, ठीक है। तो वी मानेंगे या फिर दे मान लेते हैं, दे ज़्यादा सही पड़ेगा, दे, ठीक है। तो जब दे मानेंगे तो ये हो जाएगा दे, ठीक है। यहाँ पे हमने दे माना है, यहाँ पे हमने लिखा नहीं है इसको क्योंकि इसमें लिखा नहीं जाता, ठीक है। आप कुछ भी मानो आप उसको लिखोगे नहीं कहीं पे, ठीक है। दे, अब उसके बाद मे का हो जाएगा M I G H T, might. They all, यहाँ पे ऑल भी है तो यहाँ पे पहले ऑल लिखा जाएगा, दे ऑल, फिर उसके बाद माइट, क्योंकि वे सभी सब्जेक्ट हैं। यहाँ पे you all मतलब तुम सभी, तो वे सभी might go to hell, full stop. The hermit cursed that they all might go to hell. इस तरह से आप इसको कर सकते हैं। I think बहुत ज़्यादा आसान था, कुछ भी नहीं था। आपको बुक में मिलते हैं अगर कोई क्वेश्चन तो उन्हें आप खुद से सॉल्व कीजिएगा। मेरा प्रॉमिस है कि आप इसे आसानी से समझ जाएंगे। अच्छा, एक चीज़ इसमें और आ जाती है, जैसे गुड नाइट और गुड बाय, इसको कैसे करेंगे? इसमें एक और छोटी चीज़ आपको मिल जाती है देखने के लिए, जैसे good bye, good night, good morning, इस तरह के सेंटेंसेस, सेंटेंसेस में ऐसे वाक्य आ जाते हैं, तो उन्हें कैसे करना है आप ध्यान दीजिएगा कि अगर गुड बाय है या गुड नाइट है तो हमें सैड के स्थान पर बेड लिखना है, और अगर गुड मॉर्निंग है तो हमें सैड के स्थान पर विश्ड लिखना है। ठीक है, एक एक एग्जाम्पल करके दिखा देता हूँ ताकि आप समझ सकें। जैसे ये एक एग्जाम्पल है कि he said good bye my friends. ठीक है, तो इसे हमें गुड बाय हो या गुड नाइट हो, हमें सैड के स्थान पे बेड लिखना है, यानी ही बेड हो जाएगा यहाँ पे, he bade. Comma inverted comma हटाने के लिए यहाँ पर यही गुड बाय जोड़ देते हैं, यानी जी डबल ओ डी, ठीक है, सॉरी ये जी कैपिटल रहेगा, जी डबल ओ डी, फिर उसके बाद बाय, गुड बाय, यही good bye comma inverted comma को हटा देगा, यहीं पे आके जुड़ जाएगा। इसी गुड बाय से हमें जोड़ देना है। माई जो है वो फर्स्ट पर्सन के अंदर आता है, I, me, my, mine, my friends मेरे मित्र ही है, तो ये हो जाएगा हिज, यानी उसके फ्रेंड्स, F R I E N D S, full stop. He bade good bye his friends. आसान सी बात थी, कुछ भी नहीं करना था। अच्छा, अगर गुड मॉर्निंग आ जाता तो इसी में समझ लेते हैं, एकदम सेम इसी की तरह होगा, जैसे Ravi said good morning my friends, एकदम सेम इसी की तरह he said. अब यहाँ पे बेड के स्थान पे यही विश्ड आ जाएगा बस, यानी रवि अब ये विश्ड हो जाएगा। ठीक है, रवि विश्ड, उसके बाद यही गुड मॉर्निंग से जोड़ देना है, गुड मॉर्निंग, उसके बाद माई, यहाँ पे my first person Ravi के पास जाएगा, his friends, फिर से वही हिज हो जाएगा। ठीक है, his F R I E N D S, full stop. आशा करता हूँ आपको ये बातें समझ में आई होंगी, क्योंकि बहुत बड़ी बात तो थी नहीं। आप इसे चेंज करना चाहें तो और भी कई तरीक़ों से चेंज कर सकते हैं, लेकिन मेरे ख्याल से ये सबसे आसान तरीका है कि गुड मॉर्निंग वही जोड़ दीजिए और उसके बाद पर्सन को चेंज कर दीजिए, बस सीधा सीधा लिख दीजिए। तो आशा करते हैं आपको यह वीडियो समझ में आया है। अपने मित्रों के साथ भी शेयर कीजिएगा, अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगले Video Lecture में फिर से मिलते हैं। पूरा प्रयास किया है कि आपको ये बातें समझ में आ सकें। एक दो बार खुद से प्रयास कर लीजिएगा, अगर कोई प्रॉब्लम होगी तो आपके लिए ये Topic क्लियर हो जाएगा।